नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी guru amit gupta के इस पेड वीडियो में आपका स्वागत है। और कैलेंडर के इस सीरीज में हम लोग आज देखने वाले पार्ट टेन, जिसमें कि हम लोग सीखेंगे कुछ वर्ष में। इससे पहले हमने सीखा था एक साल में दिन ज्ञात करना, अब हम लोग सीखेंगे कुछ वर्षों में दिन ज्ञात करना। और ऐसे प्रश्नों को भी मुंह जबानी अगर आप सॉल्व करना चाहें तो आराम से सॉल्व कर सकते हैं, फंडा क्लियर आपका बस होना चाहिए। तो देखिए सुपर फास्ट ट्रिक क्या है, यानी क्या आपको जानना पड़ेगा ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए। तो आप क्रमबद्ध रूप से सारे वीडियो देख रहे हैं तो आपको पता होगा, इससे पहले मैंने जितनी भूमिका बनाई है साइकोलॉजिकल रूप से है और क्रमबद्ध रूप से और तार्किक रूप से है कि किसके बाद आपको क्या चीज़ें बताई जाए ताकि आपका आधार मजबूत रहे और उसके बाद जो भी कुछ आपको बताया जाएगा वो आपको समझ में आ रहा होगा। तो उस आधार पर हमने सब कुछ हम लोग पहले सीख चुके हैं। पहले वीडियो में हमने देखा था सप्ताह में दिन ज्ञात करना, फिर कुछ सप्ताह में दिन ज्ञात करना, फिर एक महीने में दिन ज्ञात करना, फिर कुछ महीने में दिन ज्ञात करना। उसके बाद लीप वर्ष की जानकारी हमने सीखा, फिर एक माह में रिपीट दिन ज्ञात करना सीखा, उसके बाद एक साल में दिन ज्ञात करना, और आज हम लोग सीख रहे हैं कुछ सालों में दिन ज्ञात का। और ये एकदम सिलसिलेवार है, क्रमबद्ध रूप से, ताकि आपको कैलेंडर में किसी तरह का कभी भी कोई दिक्कत न आए। और इसमें आपको एक पीडीएफ भी मिला है, एक ई बुक भी, पीडीएफ तो मिल ही रहा सबका, आपको ई बुक भी मिल रहा है। ई बुक भी मैंने आपको दिया है जिसमें सिलसिलेवार ढेर सारे प्रश्नों का संग्रह है और क्रमबद्ध रूप से है और सभी प्रश्नों की विस्तार से व्याख्या की गई है। तो आप उसको भी थोड़ा समय समय से सब देख देख कर आपको उसको भी हल करना चाहिए और कहीं दिक्कत आए तो हमसे व्हाट्सएप पे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो देखिए क्या है, तिथि वही रहे, तारीख वही रहे और साल अगला रहे, तो क्या करते हैं, प्लस एक करते हैं चाहे प्लस दो करते हैं। प्लस एक करते हैं जब साधारण वर्ष होता है, प्लस दो करते हैं जब लीप वर्ष होता है। बातें नहीं समझ में आ रही होंगी तो जब हम लोग प्रश्न सॉल्व करेंगे तो तीन प्रश्न सॉल्व करने के बाद आपको बातें समझ में आ जाएंगी। हर क्वेश्चन में मैं यही कहता हूं कि तीन सवालों को हल करने के बाद आपको बातें समझ में आ जाती हैं। पहले सवाल को हल करेंगे तो थोड़ी सी बात समझ में आएगी और कुछ कंफ्यूजन होगा, लेकिन दूसरे प्रश्न में वो कंफ्यूजन दूर होगा, तीसरे प्रश्न में एकदम कंफ्यूजन दूर होगा, चौथा प्रश्न आप खुद से सॉल्व करने लगेंगे। लेकिन वही अगर तिथि वही रहे, तारीख और महीना वही रहे और वर्ष पिछला हो, तो एक साधारण वर्ष में घटाते हैं और दो लीप वर्ष में घटाते हैं। यानी ये जो ट्रिक है हमें बस सिर्फ एक कदम चलना सिखा रहा है। एक कदम, एक कदम का मतलब यहां पर एक वर्ष से है, एक कदम आगे या एक कदम पीछे चलना सिखा रहा है हम। यानी कि अगर कोई 2004 का जानकारी दे तो 2005 का हम लोग बता सकते हैं, 5 का जानकारी दे तो हम लोग 4 का बता सकते हैं। यानी सिर्फ एक साल आगे या एक साल पीछे हम लोग जा सकते हैं। लेकिन ऐसे ही एक साल आगे जाते जाते हम लोग 4-5 साल भी आगे चले जाएंगे, 6-7 साल भी आगे चले जाएंगे, जाने को तो कितना साल आगे चले जाएंगे, लेकिन सामान्यतः ये 2-4-5 साल के लिए ये नियम है। इससे ज्यादा हो तो उसके लिए अलग ट्रिक है। और लास्ट में मैं एक ऐसा भी ट्रिक बताऊंगा जो कि ऑल इन वन ट्रिक होगा, यानी कि उस कैलेंडर के ट्रिक से कैलेंडर के लगभग 70 परसेंट प्रश्नों को आप लोग आराम से सॉल्व कर पाएंगे। वैसे तो मैं ये भी सारा ट्रिक अलग अलग बताता चल रहा हूं ताकि आप सभी ट्रिक से परिचित रहे, आपको जो अच्छा लगे उसको इस्तेमाल कर ले। लेकिन इसके बाद मैं एक ट्रिक और बताऊंगा इस प्रश्न के लिए भी, जो वो ट्रिक होगा वो ऑल इन वन ट्रिक होगा, वो कैलेंडर के 70 प्रतिशत प्रश्नों पे लागू होगा, इस पर भी लागू होगा और भी प्रश्नों पे लागू होगा। लेकिन फिलहाल में हम लोग सब ट्रिक सीखते जा रहे हैं। वो जब हम लोग कई वर्षों में दिन ज्ञात करने वाला ट्रिक सीखेंगे तो उसमें उस ट्रिक को हम लोग जानेंगे, और पीछे हमने जितना भी चैप्टर सॉल्व किया है, जो आगे भी सॉल्व करेंगे, वो सारे के सारे सत्तर परसेंट प्रश्न हम लोग उसी ऑल इन वन ट्रिक से सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये अब देखिए लीप वर्ष बताया गया कि लीप वर्ष में दो घटाते हैं, आगे का पूछे तो हम लोग दो बढ़ाते हैं। लेकिन साधारण वर्ष में तो कोई कंफ्यूजन नहीं, सिर्फ एक बढ़ाना है या पीछे का पूछे तो एक घटाना है। लेकिन लीप वर्ष में कंफ्यूजन है। क्यों कंफ्यूजन है कि लीप वर्ष रहने के बावजूद भी कभी-कभी आपको दो नहीं बढ़ाना पड़ेगा। कब? जब लीप वर्ष में 29 फरवरी शामिल रहेगा तभी आपको प्लस दो आगे के लिए और माइनस दो पीछे के लिए करना है। यानी लीप वर्ष है लेकिन वो गणना 28 फरवरी तक ही समाप्त हो गई, तो आप दो प्लस दो नहीं करेंगे, या उसमें फरवरी जनवरी तक ही गणना खत्म हो गई, फरवरी आया ही नहीं है, तो भी आपको लीप वर्ष होने के बावजूद भी लीप वर्ष का लाभ नहीं मिलेगा। चलिए हम लोग आगे प्रश्न के माध्यम से ही समझ में आता है। कोई बात हिंदी हो चाहे रीजनिंग हो या मैथ हो, उदाहरण के माध्यम से जो बातें जितनी अच्छी तरह से समझ में आती है उतना समझाते रहिए, समझ में नहीं आती है। तो देखिए अंठानवे प्रश्न नंबर इसलिए लिखा है क्योंकि ये मेरा जो पी ई बुक है उसमें ये अंठानवे नंबर पे प्रश्न लिया गया है। देखिए लिखा है यदि 16 जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ को बुधवार था तो 16 जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को कौन सा दिन होगा। अगर इसे थोड़ा सजा के लिखा जाए समझ में आने के लिए, वैसे लिखने की जरूरत नहीं है जब मुझे बानी हल करेंगे तो, इसी को बस मैं सजा के लिख रहा हूं। 16 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को क्या था तो बुधवार था। पूरा बुधवार भी लिखने की जरूरत नहीं, केवल बुध लिख दीजिए। तो पूछ रहा है कि 16 जुलाई, देखिए तिथि वही साल अगला का मतलब यही है कि 16 है तो यहां नीचे भी 16 है, जुलाई है तो नीचे भी जुलाई है, और साल अगला का मतलब उन्नीस सौ छह, उन्नीस सौ पैंसठ, यहां पे पैंसठ था तो यहां पर उन्नीस सौ छाछठ है। ट्रिक में यही लिखा है तिथि वही रहे साल अगला रहे या पिछला रहे तब के लिए नियम है कि प्लस एक करते हैं चाहे प्लस दो करते हैं। तिथि पीछे है, ट्रिक है तिथि वही वर्ष अगला तो प्लस एक करते हैं चाहे प्लस दो करते हैं, ज्यादातर प्लस वाले ही प्रश्न होते हैं।
तो तिथि वही का मतलब यह है कि तारीख वही रहे और महीना भी वही रहे, साल जो है बस अगला रहे, यानी कि पैंसठ है तो पैंसठ है तो इसमें छाछठ है, या पैंसठ है तो पिछला रहे, चौसठ रहे तो माइनस करने के लिए। यानी कि तिथि वही है, साल अगला रहे तो हमें पता है कि प्लस एक होगा चाहे प्लस दो होगा, इसके अलावा कुछ होगा नहीं। तो इतना भी कंफर्म है कि यहां पर हमारा आंसर या तो बृहस्पतिवार होगा या शुक्रवार होगा, इसके अलावा कोई आंसर हो ही नहीं सकता। बृहस्पतिवार और शुक्रवार में से केवल एक ही विकल्प पे कोई है तो उसे को ही टिक कर दीजिए, यानी आपका 100% श्योर है कि आपका आंसर या तो बृहस्पतिवार होगा या शुक्रवार होगा, इसके अलावा जो महीने के पांच दिन उनमें से कोई भी आंसर नहीं होगा। अब यह भी कैसे क्लियर होगा कि बृहस्पतिवार होगा कि शुक्रवार होगा? बृहस्पतिवार तब होगा जब साधारण वर्ष होगा तो एक दिन जोड़ा जाएगा, ली और लीप वर्ष होगा और लीप वर्ष का लाभ भी मिल रहा होगा तो प्लस दो होगा। तो इनमें कोई भी वर्ष चार से विभाजित नहीं होगा, इसलिए ये साधारण वर्ष है, इसलिए हमारा दो नहीं बल्कि एक रहेगा। यानी साधारण वर्ष दिया गया दोनों साल रहे तब तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, आंख बंद करके आप एक बढ़ा दीजिए, यानी बुधवार है तो बृहस्पतिवार कर दीजिए। <clears throat> लेकिन लीप वर्ष रहे तो तुरंत दो नहीं बढ़ाना है। साधारण वर्ष दिया गया दोनों साल रहे तो तुरंत एक बढ़ाना है, लेकिन इनमें से कोई भी लीप वर्ष रहे तो तुरंत दो नहीं बढ़ाना है। सोचना है कि उसको उस गणना में 29 फरवरी शामिल हो रहा है या नहीं। आगे हम लोग और बेहतर तरीके से समझेंगे। हमारा आंसर हो जाता है विकल्प ए, बृहस्पतिवार। कई प्रश्न आराम से आपको समझ में आ जाएगा। यदि 8 फरवरी उन्नीस सौ पंचानवे को बुधवार था तो 8 फरवरी ही, देखिए 8 यहां है 8 तो यहां भी 8 ही है, फरवरी है तो यहां भी फरवरी है। देखिए अगर दोनों में से कोई भी एक गड़बड़ हुआ तो इस ट्रिक से नहीं लगेगा। जैसे यहां पे 8 फरवरी है, यहां पे 10 लिख देगा तब नहीं, यानी अलग अलग तिथि होगा तब ये ट्रिक काम नहीं करेगा। या 8 फरवरी यहां भी है, 8 यहां भी है, 8 यहां भी, लेकिन फरवरी यहां पर है, यहां पे मार्च लिख दे तब भी, भी ये ट्रिक नहीं काम करेगा। यानी ये तिथि भी मिलना चाहिए, ये महीना भी मिलना चाहिए। जब दोनों मिलेगा तब ये ट्रिक लगाना है कि एक बढ़ाएंगे चाहे दो बढ़ाएंगे। साधारण वर्ष में एक और लीप वर्ष में दो बढ़ाएंगे, तब जब लीप वर्ष का उसको लाभ मिलेगा 29 फरवरी गणना में शामिल होगी। तो यहां पर उन्नीस सौ पंचानवे ये चार से विभाजित नहीं होगा, लीप वर्ष नहीं है, ये ये भी लीप वर्ष नहीं है, इसलिए कोई कंफ्यूजन नहीं है। यानी कि मुजबानी आप समझ सकते हैं कि यहां पर दिए गए दिन में एक बढ़ाएंगे तो बुधवार है तो हमारा आंसर फिर से क्या हो जाएगा, गुरुवार कहिए या बृहस्पतिवार कहिए, हमारा आंसर हो जाएगा। अरे सॉरी, यहां पर पीछे का पूछ रहा है, पंचानवे का देखे चौरानवे का पूछ रहा है, तो इसलिए प्लस एक नहीं बल्कि माइनस एक करेंगे। तो बुधवार है तो एक दिन घटा देंगे क्योंकि पिछला ही साल, तिथि वही रहे साल पिछला रहे तो माइनस एक करते हैं। यानी बुधवार है तो यहां पर क्या हो जाएगा, एक दिन घटा देंगे तो मंगलवार हो जाएगा।
अब अगला प्रश्न सॉल्व करिए, चाहिए तो खुद से पहले सॉल्व करिए, उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाइए, तभी आपको पूरा लाभ मिलेगा। 15 सितंबर सन 2000 लिख देते हैं थोड़ा, तब तक आप सॉल्व करिए। 15 सितंबर, ऐसे सजा के लिखने में आपको समझ में आएगा। सितंबर सन 2000 को क्या था? शुक्रवार था, ठीक है। तो 15 सितंबर सन 2001, तो 15 सितंबर सन 2001 को कौन सा दिन हुआ? तो ऐसा प्रश्न जो ही परीक्षा में आएगा आप समझ जाइएगा कि तिथि भी वही है, महीना भी वही है, यानी तिथि वही है और साल जो है बस अगला है, क्योंकि 2000 ये 2001 है, तब यानी कि हमारा नियम वही लग जाएगा, प्लस वन या प्लस टू वाला है या माइनस वन माइनस टू। कभी कभी माइनस वाला प्रश्न रहता है, इसलिए प्लस वन प्लस टू ही के माध्यम से याद रखिए, बाकी इसी के माध्यम से माइनस वाला एक या माइनस दो आपको अपने आप ही याद रहेगा। तो इसमें एक लीप वर्ष है दोनों में, दोनों में से एक ही लीप वर्ष रहेगा। तो दोनों में ये जो है सन 2004 से नहीं 400 से विभाजित होता है, इसलिए ये लीप वर्ष है। कब 4 से कटाना है, कब 400 से कटाकर चेक करना है, ये आपको भली भांति पता होगा, क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो में हम बता चुके हैं किन वर्षों को 4 से कटा कर देखते हैं, किन वर्षों को 400 से विभाजित करके देखते हैं। पूरा पूरा विभाजित हो जाता है तो लीप वर्ष होता है। तो ये 400 से पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा, इसलिए ये लीप वर्ष है। तो लीप वर्ष है तो आपको किस तरीके से सोचना है। अब सोचिए किसी कोचिंग संस्थान में एक साल का कोई कोर्स ले रहा है, एक साल का, तो उस एक साल के बीच में 29 फरवरी पड़ना चाहिए, तभी आपको एक दिन एक्स्ट्रा का लाभ मिलेगा, तभी आपको लीप वर्ष का लाभ मिलेगा, तभी आपको तीन सौ पैंसठ दिन के बदले तीन सौ छाछठ दिन होने का लाभ मिलेगा। तो आप ये सोचिए कि आपने एडमिशन कराया 15 सितंबर सन 2000 को और आपका कोर्स चला कहां तक, 15 सितंबर 2001 तक। तो सोचिए इस गणना में क्या 29 फरवरी आएगा? क्योंकि ये साधारण वर्ष अगर दोनों रहता तो बिना सोचे समझे एक बढ़ा देना है, लेकिन लीप वर्ष रहे तो तुरंत दो नहीं बढ़ाना, सोचना है कि 29 फरवरी शामिल है कि नहीं, उसके बाद बढ़ाना है। तो 15 सितंबर को एडमिशन लेंगे तो यानी कि आप 15 सितंबर सन 2000 को एडमिशन लेंगे, यही लीप वर्ष वाला साल है, और जबकि फरवरी इधर ही छूट गया है, यानी कि 29 फरवरी के बाद आपने एडमिशन लिया है, मार्च भी नहीं है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में जाके आपने एडमिशन लिया है, तो एक्स्ट्रा दिन तो ये पीछे बीत चुका है तब आप एडमिशन लिए, यानी आपको एक दिन एक्स्ट्रा का लाभ नहीं मिलेगा। भले ये लीप वर्ष दिख रहा है, लेकिन अगर आप प्लस दो कर देंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। यहाँ एक ही पड़ेगा, शुक्रवार है तो यहाँ पर शनिवार हमें आंसर आराम से दिखाई देता है, जो कि विकल्प बी में है।
अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग। देखिए मुजबानी भी हल कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मुजबानी भी एक प्रश्न हल किया जाए। पांच मई, तो यहां भी पांच मई है, तारीख भी वही, महीना भी वही, कोई दिक्कत नहीं है। तीन है 2003, तो यहाँ पे 2004 है, यानी कि तिथि वही, वर्ष अगला है, तो इतना कंफर्म हो गया या प्लस एक होगा या प्लस दो होगा। और ये भी कंफर्म हो गया सोमवार है तो हमारा या तो आंसर प्लस एक होकर मंगलवार होगा या प्लस दो होकर बुधवार होगा, यानी इसके अलावा कोई आंसर नहीं होगा, ये भी क्लियर है। अब एक होगा कि दो होगा, यानी मंगलवार होगा कि बुधवार होगा, करेक्ट बताना है। तो 2003 और 2004 में एक साल जो है इसमें लीप वर्ष है जो कि 2004 है, और ये बीच में डबल जीरो है, तो ये नहीं कि 400 से कटा के चेक करिएगा, चार से कटाना है, चार से कट जाएगा ये पूरा पूरा साल, इसलिए ये लीप वर्ष है। तो लीप वर्ष में तो दो बढ़ता है, लेकिन रुक कर थोड़ा देख लीजिए कि इस गणना में उनतीस फरवरी शामिल है या नहीं। दोनों अगर साधारण वर्ष होता तो कोई सोचने की जरूरत नहीं, तुरंत एक बढ़ा के आंसर लिख देते हैं। लेकिन लीप वर्ष रहे तो तुरंत दो नहीं बढ़ाना है, पहले रुक कर सोचना है कि उनतीस फरवरी गणना में शामिल है अथवा नहीं। और तरीका क्या लगाएंगे सोचने का कि आपने एडमिशन एक साल के कोर्स में लिया और कब एडमिशन लिया, पांच मई 2003 को, तो ये लीप वर्ष नहीं था, तो फरवरी बीता के आपने एडमिशन लिया तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि लीप वर्ष है ही नहीं 2003। फिर मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये 2003 खत्म हो गया। अब आएगा जनवरी 2004, फिर जनवरी और फरवरी आएगा जो कि उनतीस का पड़ेगा, फिर मार्च, अप्रैल, मई तक आप पहुंचेंगे, यानी कि आपको एक दिन एक्स्ट्रा जो है उनतीस फरवरी वाला लाभ मिल जाएगा, क्योंकि 2003 से चलेंगे 2004 में पहुंचेंगे तो इधर फरवरी को पार करते हुए पहुंचेंगे, उनतीस फरवरी को पार करते हुए पहुंचेंगे। उम्मीद करता हूं आप मेरी बात समझ रहे होंगे। <coughs> कोई दिक्कत होगा तो व्हाट्सअप है आपके पास, नंबर उपलब्ध है, कोई भी आप डाउट अपना क्लियर कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं यूट्यूब के। तो 2004 यानी कि ये लीप वर्ष दिख रहा है लेकिन लाभ नहीं मिलेगा, यानी एक ही बढ़ेगा और हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नहीं लाभ मिलेगा, लीप वर्ष का लाभ मिलेगा और हमारा आंसर प्लस दो होगा और हमारा आंसर सोमवार है तो मंगलवार और बुधवार हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाता है सी। यदि वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे, वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे पहली जनवरी, पहली जनवरी का मतलब एक जनवरी को मंगलवार है तो पहली जनवरी सन 2000, तो देखिए तारीख भी वही है, महीना भी वही है, साल बस क्या है अगला है, निन्यानवे है तो 2000 है। तो इतना कंफर्म है कि या तो एक बढ़ेगा या दो बढ़ेगा, यानी कि मंगलवार है तो या तो बुधवार होगा या तो गुरुवार होगा, यानी बृहस्पतिवार होगा, इतना कंफर्म है। अब देख लीजिए दोनों सालों में से कोई लीप वर्ष है तब तो कोई झंझट है, नहीं तो कोई झंझट नहीं है। निन्यानवे है दो हजार तो झंझट है, यानी ये लीप वर्ष है। क्यों? क्योंकि ये चार सौ से पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा, तो लीप वर्ष है। तो अब ये सोचिए कि आपने कोर्स में एडमिशन लिया कब, एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, जो कि लीप वर्ष नहीं था, तो इसके बाद इसमें फरवरी पड़ेगा, लेकिन वो 28 फरवरी रहेगा क्योंकि ये साधारण वर्ष है। फिर दिसंबर पूरा करके आप जब जनवरी में पहुंचेंगे तो ये कोर्स पहली जनवरी को ही खत्म हो जाएगा। इसके बाद अगर आप फरवरी तक कोर्स ज्वाइन करते हो उनतीस फरवरी तक, तब लाभ मिलता है। आपका कोर्स तो एक जनवरी सन दो ही हजार को समाप्त हो गया है, इसमें मार्च आया ही नहीं जो कि लीप वर्ष था, इसलिए लीप वर्ष का लाभ नहीं मिलेगा, यानी आपका आंसर एक बढ़ के बुधवार हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाता है डी। देखिए अभी मैं जो प्रश्न करा रहा हूं एक एक साल का अंतर वाला करा रहा हूं। आगे जो होगा प्रश्न तीन साल, चार साल, पांच साल तक भी हम लोग छह साल तक और आगे भी जा सकते हैं, लेकिन कैसे जाएंगे? एक एक दिन, एक एक कदम, क्योंकि हम एक एक कदम आगे या एक कदम पीछे चलना सीखे हैं, लेकिन एक एक कदम चलते चलते हम लोग दो, चार, पाँच, दस सालों तक, अधिक सालों तक हम लोग जा सकते हैं। और आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत।